बहुत बार हमें अचानक से दस्त लग जाते हैं और समझ में नहीं आता क्या करें, कैसे इसे ठीक करें। बहुत सारे घरेलू उपाय भी हम करके देख लेते हैं, फिर भी आराम नहीं आता है और डॉक्टर पे जाने की हिम्मत ही नहीं होती है, क्योंकि एक बार दस्त लग जाए तो इतनी ज़्यादा हालत ख़राब हो जाती है कि चलना फिरना भी मुश्किल हो जाता है और समझ में नहीं आ रहा होता कि क्या करें। तो ऐसे में आप ये घरेलू उपाय कर सकते हैं। इससे पहले भी मैंने बहुत सारे दस्त के, loose motion के उपाय आप लोगों के साथ शेयर किए थे और उससे बहुत लोगों को आराम मिला था। बहुत सारे लोगों के कमेंट आए थे कि मैम हमें इससे बहुत आराम मिला, जबकि हमने दवाई भी डॉक्टर से ली थी उससे आराम नहीं मिला, पर आपके नुस्खों से बहुत ज़्यादा आराम मिला है। तो मुझे बहुत खुशी होती है जब मेरी रेमेडी किसी के काम आती है। तो आज इसी तरीके से मैं कुछ नई रेमेडीज आपके साथ शेयर कर रही हूँ loose motion के लिए, जो कि बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। कभी भी आपको दस्त लग जाए तो आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा, Geetakinnu recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, दूसरों के साथ शेयर करिएगा, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। साथ ही ये भी लिख के बताइएगा ये वीडियो आप कौन से शहर से देख रहे हैं।
तो यहाँ पे सबसे पहले नुस्खे के लिए हमें लेनी है चाय पत्ती। किसी भी ब्रांड की चाय पत्ती चलेगी। ये जो चाय पत्ती है ये बहुत ज़्यादा कमाल का काम करती है और मेरे घर में इसे बहुत सालों से इस्तेमाल किया जा रहा है। मैं इसे देखती आ रही हूँ घर में, मेरी चाहे सासू माँ हो चाहे मेरी मम्मी हो, मैं सभी को देखती आ रही हूँ कि इसे दस्त में वो इस्तेमाल करती हैं और उनके दस्त फटाफट ठीक हो जाते हैं और दवाई लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो चलिए आपको तरीका सिखाती हूँ कि इसे कैसे इस्तेमाल करना चाहिए। तो पहला तरीका देख लेते हैं। उसके लिए यहाँ पे एक पैन मैंने रखा है गैस पे, उसमें एक गिलास पानी ऐड करेंगे। गैस को मैं यहाँ पे ऑन कर देती हूँ। इसके बाद इसके अंदर हमें एक चम्मच भर के चाय पत्ती डालनी है। चाय पत्ती थोड़ी ज़्यादा ही इस्तेमाल करनी है, तभी ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव होगी। अगर कम चाय पत्ती का इस्तेमाल करेंगे तो रेमेडी उतनी इफ़ेक्टिव नहीं होगी, उतनी असरदार नहीं होगी। तो एक चम्मच भर के मैंने चाय पत्ती डाल दी है। अब इसे पकने देंगे, तब तक पकाना है जब तक कि जो ये चाय है वो आधी ना रह जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पकते पकते ये काफ़ी कम हो गई है। अब इसका जो टेस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा कड़वा होगा। अगर आप पी सकते हैं तो इसमें चीनी मिलाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे शुगर पेशेंट है तो उनको चीनी डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप नहीं पी सकते हैं तो इसमें एक चम्मच चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक चम्मच चीनी मैंने डाल दी है। 1 मिनट के लिए मैं इसे और पकाऊंगी ताकि इसका जो चीनी है वो अच्छे से मिक्स हो जाए, इसके अंदर घुल जाए। अब यहाँ पे मैं गैस को बंद कर देती हूँ। चलिए अब तरीका सिखाती हूँ इसे लेना कैसे है। तो यहाँ पे मैं इसे छान लेती हूँ सबसे पहले।
तो आप देख सकते हैं कितना गाढ़ा ये पानी हो गया है। ये चाय पत्ती का पानी है एकदम गाढ़ा, जिसमें चाय पत्ती का फ्लेवर ज़्यादा है। अब क्या करना है, इसे ठंडा कर लेना है और ठंडा करने के बाद आपको इसमें आधा नींबू निचोड़ देना है। और क्योंकि अभी मेरे पास इतना टाइम नहीं है ठंडा करने का, तो मैं इसे गर्म में ही डाल रही हूँ। आप इसे पहले ठंडा कर लीजिएगा और इस तरह से आधा नींबू इसमें निचोड़ दीजिएगा। और अब ये आपकी होम रेमेडी तैयार है। इसे आपको लेना कैसे, इसे आप एक दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं। जब भी आपको लगे दस्त लगे हैं तुरंत आप इसे पी लीजिए, आपके दस्त रुक जाएंगे। नहीं भी रुक रहे तो धीरे धीरे कम हो जाएंगे जब 2-3 बार इसे एक दिन में पिएंगे। तो अब दूसरे नुस्खे पे आ जाते हैं। दूसरे नुस्खे के लिए क्या करना है, ये जो चाय पत्ती हमारी बचती है चाय बनाने के बाद, इस चाय पत्ती को आपको पानी के साथ निगल जाना है। एक चम्मच ले लीजिए इस तरह से उबली हुई चाय पत्ती और पानी ले लीजिए। पहले मुंह में इसको डालिए और उसके बाद पानी पी जाइए, इसे निगल जाइए। ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव रेमेडी है और इसे मैं बचपन से देखती आ रही हूँ, मेरे घर में इस्तेमाल होती है, तभी मैंने आपको इसे बताया और बहुत ही ज़्यादा असरदार है। जैसे दस्त लगते हैं हम इसे इस तरह से ले लेते हैं। चलिए अब तीसरा नुस्खा मैं बताती हूँ जो चाय पत्ती से ही रिलेटेड है। अब तीसरे नुस्खे के लिए क्या करना है, आपको यहाँ पे नॉर्मल चाय बनानी है। पानी डालना है, थोड़ी सी चाय पत्ती डालनी है और इसे उबाल लेना है और साथ ही इसके हम 1 चम्मच चीनी भी ऐड कर देंगे। नॉर्मल चाय आपको बनानी है, इसमें कोई भी अदरक, कोई भी इलायची, लौंग, दालचीनी कुछ भी ऐड आपको नहीं करना है। तो पहले मैंने इसे उबाल लिया है, अब मैं इसमें चीनी डाल रही हूँ और इसे अच्छे से पका लेंगे। अब मैं इसके अंदर दूध ऐड करूँगी। तो नॉर्मल चीनी, चाय पत्ती और दूध की चाय आपको बनानी है यहाँ पर। तो अच्छे से मैं इसे एक बार उबाल लेती हूँ और फिर हमारी चाय तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पे उबाल आ गया है और चाय हमारी रेडी है। तो इस तरह से आपको चाय बनानी है, एकदम सिंपल चाय है, कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ इसमें नहीं ऐड करनी है। अब इस चाय को हमें कप में छान लेना है, कप में या गिलास में किसी में भी छान लीजिए। और यहाँ पे मैं सारी चाय इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, सिर्फ थोड़ी सी चाय इसमें से ले रही हूँ, आधा कप मान सकते हैं ये मैंने चाय ली है। अब इसके अंदर हमें नॉर्मल पानी मिलाना है, जितनी चाय है उतना ही पानी मिलाना है। और अब ये हमारी रेमेडी तैयार है। बहुत अजीब लग रहा होगा आपको कि चाय के अंदर पानी, पर ये बहुत इफ़ेक्टिव रेमेडी है। एक बार आप ट्राई करके देखिएगा, जब दस्त लगे हो ना तो एक बार करिए, अगर आराम मिलता है तो 2-3 बार आप इसे कर सकते हैं एक दिन में। अब आ जाते हैं अगली रेमेडी पे। इसके लिए हमें लेना है नॉर्मल दूध है, ये ठंडा दूध है, बिल्कुल भी गर्म नहीं है, कच्चा इस्तेमाल नहीं करना है, उबाल के ठंडा किया हुआ दूध है ये। तो 1 कप दूध आपको ले लेना है और क्या करना है, इसके अंदर नींबू ऐड करना है। अब बहुत सारे लोगों के दिमाग में आएगा कि दूध में जब हम नींबू डालते हैं तो ये फट जाता है, तो बिल्कुल हमें दूध को फाड़ना है। यहाँ पर फटा हुआ दूध ही इस रेमेडी के लिए इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पे मैं इस नींबू को इसमें निचोड़ देती हूँ और जैसे ही मैं इसमें नींबू निचोड़ूंगी ये जो दूध है वो फटना शुरू हो जाएगा। पर ये दूध पूरी तरीके से नहीं फटेगा क्योंकि ये गर्म नहीं है, ठंडा दूध है। ये फ्रिज का दूध मैंने निकाला है, ठंडा दूध है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ज़्यादा ये दूध नहीं फटा है, अलग अलग नहीं हुआ है, हल्का हल्का सा इसमें लम्ब्स दिखने लगे हैं, बट ये बहुत ज़्यादा नहीं फटा है। अगर फट भी जाता है ना तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। कैसे इस्तेमाल करना है मैं बताती हूँ आपको। तो आपको अगर बड़े लोग हैं तो इसे ऐसे ही डायरेक्ट पी सकते हैं दस्त में, आपके दस्त तुरंत बंद हो जाएंगे। ये जो रेमेडी है ये आप छोटे बच्चों को, जो एक दो साल के बच्चे होते हैं ना, छोटे बच्चे होते हैं या फिर पैदा हुए छोटे 0 से लेके मतलब आप बड़े तक को ये रेमेडी दे सकते हैं। छोटे बच्चों को कैसे देना है, इस दूध में थोड़ा सा नींबू और डाल दीजिए। इस दूध को हल्का सा गुनगुना करके फिर आप फाड़िएगा तो क्या होगा कि पानी अलग हो जाएगा, इसका छेना अलग हो जाएगा। तो जो फटे हुए दूध का पानी है ना, वो आप छोटे बच्चे को छान लीजिएगा। फटे हुए दूध का पानी छानने के बाद वो पानी थोड़ी थोड़ी देर पे आपको छोटे बच्चों को पिलाना है। आप देखेंगे उनके तुरंत दस्त बंद हो जाएंगे।